Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, AGI Greenpac की ओर से मार्च क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है, ऑडिटेड फाइनेंशियल रिजल्ट आउट हो चुका है क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल एंडेड का, और सेगमेंट वाइज रेवेन्यू भी कंपनी का जनरेट हुआ। तो हम लोग आज इस वीडियो में कवर करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। और गाइस कंपनी की ओर से six rupees per equity share का, जो कि थ्री हंड्रेड परसेंट का dividend, final dividend company recommend किया है और एनुअल जनरल मीटिंग में अप्रूव किया जाएगा। तो अब हम लोग चलते हैं कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट्स पर, जो कि गाइज क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल एंडेड है। नंबर करोड़ में पहले क्वार्टर एंडेड कवर करेंगे। इनकम में 632.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 625.4 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 698.9 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो इंक्रीज है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में डाउन देखने को मिला है। एक्सपेंसेस 543.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 534.5 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 566 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। जबकि एक्सपेंस क्वार्टर ऑन क्वार्टर में बहुत ज़्यादा हुआ, इसके कारण प्रॉफिट में इंपैक्ट पड़ा, लेकिन ईयर ऑन ईयर के एक्सपेंस में डिक्रीज किया है इनकम के अकॉर्डिंग। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 89.2 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 90.2 करोड़ का, सॉरी, 90.9 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 132.8 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट 64.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 67 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 95.8 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिल रही है। ईपीएस की बात करेंगे गाइस, तो कंपनी का जो यहाँ पे ईपीएस है 9.98 रुपीज़ का, quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिला है। तो गाइस क्वार्टर एंडेड की रिजल्ट अगर देखा जाए तो सिर्फ क्वार्टर ऑन क्वार्टर के इनकम में इंक्रीज है, लेकिन ईयर ऑन ईयर के इनकम में डाउन है और profit quarter on quarter year on year दोनों में डाउन देखने को मिल रही है। फाइनेंशियल ईयर एंडेड में इनकम है 2445 करोड़ का और 23 में 2307.4 करोड़ का इनकम है। इनकम में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 2105.1 करोड़ का और 23 में 2003.2 करोड़ का एक्सपेंस भी इंक्रीज किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 339.9 करोड़ का और 23 में 304 करोड़ का, जो कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट इंक्रीज है। और नेट प्रॉफिट 251.3 करोड़ का और 23 में 248.7 करोड़ का इंक्रीज करता हुआ देखने को मिला है। ईपीएस 38.85 रुपीज़ का 23 से इंक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का रिजल्ट अगर देखा जाए तो क्वार्टर एंडेड में अगर देखा जाए तो यहाँ पे कंपनी का जो इनकम प्रॉफिट है, ये फाइनेंशियल एंडेड का प्रॉफिट में डाउन है, लेकिन क्वार्टर एंडेड का प्रॉफिट देखा जाए तो बहुत ज़्यादा डाउन देखने को मिल रही है। सेगमेंट वाइज पैकिंग प्रोडक्ट्स और इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी अदर्स, इन तीनों से रेवेन्यू जनरेट कर रहा है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर के इनकम में डाउन है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में डाउन है और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का इनकम में इंक्रीज हुआ है। तो गाइस कंपनी का रिजल्ट बहुत ही वीक पेश किया, क्योंकि इनकम और प्रॉफिट, प्रॉफिट जो है बहुत ज़्यादा फॉल देखने को मिला है क्वार्टर एंडेड का। और अगर हम शेयर की बात करें तो 812.55 रुपीज़ पे आज क्लोज किया, 2.5% का क्रैश करता हुआ नजर आ रही है। और अगर हम इसके शेयर्स देखेंगे तो वन मंथ में 5.8% का प्रॉफिट दे चुका है और वन वीक में 2% का लॉस मिल चुका है। और गाइस कंपनी सिक्स मंथ में 9% का लॉस मिल चुका है। और गाइस जिस तरह की कंपनी रिजल्ट पेश किया, चांसेस है कि कंपनी के शेयर में कल के दिन भी वापस से फॉल देखने को मिल सकता है। रिजल्ट कंपनी का मार्केट क्लोज होने के बाद आया है और कल के दिन भी कंपनी के शेयर में बहुत बड़ी फॉल होने के चांसेस है गाइस, क्योंकि कंपनी का रिजल्ट उतना अच्छा पेश नहीं किया जितना एक्सपेक्ट किया जा रहा था। तो गाइस अब हम लोग ये बात करें तो अगर इसमें आप लोग इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं गाइस फ्रेश एंट्री, तो गाइस आप लोग वेट कीजिए थोड़ा सा, क्योंकि करेक्शन और भी हो सकता है, और वेट कीजिए। और अगर आप ऑलरेडी इसमें इन्वेस्टमेंट कर चुके हैं गाइस, आप लॉस में है तो आप एवरेज कर सकते हैं। तो हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.